Hi friends, welcome to the desk. Friends, आज हम जानेंगे 55 प्लस TRAFFIC SIGN के बारे में। फ्रेंड्स, TRAFFIC SIGN के बारे में जानकारी होना हम सबको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा होने वाले एक्सीडेंट्स को अवॉइड कर सके और अपनी सुरक्षा कर सके। इतना ही नहीं, जब भी हमें लाइसेंस बनवाने की ज़रूरत पड़ती है तो RTO में पूछे गए सवालों के सही सही जवाब दे सके, इसके लिए भी इसकी जानकारी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, चलिए फिर शुरू करते हैं। स्टॉप। स्टॉप का मतलब होता है रुकना। जब भी आप इस तरह के साइन देखें तो आप समझ जाए कि वहाँ पर रुकने के लिए कहा जा रहा है। स्पीड लिमिट, लाल घेरे के अंदर दिए गए नंबर के अनुसार आपको अपनी गाड़ी की स्पीड रखनी होती है। वो नंबर 60 भी हो सकता है और 40 भी हो सकता है। गिव वे, पीछे से आने वाले गाड़ी को हम बीच से जाने का रास्ता दे, इस साइन का मतलब यही होता है। फ्रेंड्स, अभी हम जानेंगे कुछ प्रोहिबिटेड साइन। प्रोहिबिटेड साइन मतलब कुछ करने के लिए मना किया जाना। नो एंट्री, आप लेफ़्ट और राइट दोनों तरह के साइंस देख सकते हैं। जहाँ पर भी इस तरह का साइन देखें तो आप समझ जाएं कि आगे नो एंट्री है। ओवरटेकिंग प्रोहिबिटेड, इस तरह के साइन देखकर आप समझ जाएं कि आगे या यहाँ पर ओवरटेकिंग, किसी भी गाड़ी को ओवरटेक करना मना है। हॉर्न प्रोहिबिटेड, इस तरह के साइन देखकर आप ये समझ जाए कि यहाँ पर हॉर्न बजाना मना है। One way traffic, one way traffic का मतलब होता है जिस पर भी कट किया हुआ है उस तरफ से आने का या जाने का रास्ता नहीं है, एक ही तरफ का रास्ता है। No vehicles in both directions, इस साइन का मतलब होता है कि दोनों तरफ से ही गाड़ियों के आने जाने का रास्ता नहीं है। नो यू टर्न, जब भी आप इस तरह के साइन देखें तो समझ जाएं कि वहाँ पर यू टर्न नहीं लेना है। नो लेफ्ट टर्न, ये साइन हमें ये बताता है कि वहाँ पर किसी भी तरह का लेफ्ट टर्न यानी कि बाएं तरफ नहीं मुड़ना है। नो राइट टर्न, ये साइन हमें ये बताता है कि हमें वहाँ दाहिने की तरफ नहीं मुड़ना है।
नो पार्किंग, ये आप इसमें दो तरह के साइन देख सकते हैं, लेफ्ट और राइट में। तो इस तरह के साइन देखकर आप समझ जाए कि वहाँ पर गाड़ी को खड़ा नहीं करना है। ऑल मोटर व्हीकल प्रोहिबिटेड, इस तरह के साइन हमें ये बताते हैं कि वहाँ पर किसी भी तरह के व्हीकल्स को जाना, आना या खड़ा करना मना है। पेडेस्ट्रियन प्रोहिबिटेड, पेडेस्ट्रियन प्रोहिबिटेड का मतलब होता है पैदल चलने वाले। इस तरह के साइन देखते ही आप समझ जाएं कि वहाँ आगे पैदल चलने वालों को मना है। ट्रक प्रोहिबिटेड, ये साइन हमें ये बताता है कि वहाँ पर ट्रक जैसी बड़ी गाड़ियों का आना मना है। फ्रेंड्स, अभी हम जानेंगे कुछ कॉशनरी साइन के बारे में। कॉशनरी साइन में एक ट्रायंगल होता है और उसके अंदर कुछ लिखा होता है। स्कूल अहेड, जब भी इस तरह का आप साइन देखें तो समझ जाएं कि आगे कोई स्कूल है, इसलिए अपनी गाड़ी की स्पीड लिमिट रखनी है। लेफ्ट कर्व, ये साइन हमें ये बताता है कि आगे चलकर रास्ता बाएं की तरफ मुड़ जाती है। राइट कर्व, ये साइन हमें ये निर्देश करता है, ये साइन हमें ये बताता है कि आगे चल के रास्ता दाहिने की तरफ मुड़ती है। नैरो ब्रिज, ये साइन देखकर आप समझ जाना कि आगे आने वाले ब्रिज में रास्ता संकीर्ण है, मतलब छोटा रास्ता है, पतला रास्ता है। नैरो रोड अहेड, इस साइन से ये पता चलता है कि अभी जो चौड़ी रोड चल रही है आगे चलकर पतली हो जाने वाली है, इसलिए गाड़ी की स्पीड लिमिट रखना है। रोड वाइडेंस, ये साइन हमें ये बताता है कि अभी हम जिस रोड पे चल रहे हैं वो रोड आगे चलकर वाइड हो जाती है, यानी चौड़ी हो जाती है। पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग, इस साइन को देखकर हमें समझ आना है कि आगे पैदल चलने का रास्ता बनाया है जिस पर लोग पैदल आते जाते हैं। राइट रिवर्स बेंड, ये साइन हमें ये बताता है कि रोड आगे चलकर राइट की तरफ मुड़ती है और फिर सीधे की तरफ जाती है। लेफ्ट रिवर्स बेंड, ये साइन हमें ये बताता है कि रोड लेफ्ट की तरफ मुड़ती है फिर उसके बाद आगे की तरफ चली जाती है। राइट हेयर पिन बेंड, इस साइन से आप समझ जाना कि रोड आगे की तरफ यू टर्न का आकार लेकर मुड़ती है।
लेफ्ट हेयर पिन बेंट, यह साइन हमें यह बताता है कि रोड आगे की तरफ जाकर यू का आकार लेकर लेफ्ट की तरफ मुड़ जाती है। स्लिपरी रोड, स्लिपरी रोड का मतलब होता है कि फिसलने वाला रोड। यह साइन हमें यह बताता है कि आगे का रोड स्लिपरी है यानी फिसलने वाला है, इसलिए लिमिट रखना है स्पीड को। स्टीप एसेंट, यह साइन हमें यह बताता है कि आगे चलकर रोड का एक चढ़ान आता है, मतलब रोड ऊपर की तरफ जाता है फिर उसके बाद नीचे की तरफ जाता है। स्टीप डिसेंट, इस साइन से हमें यह पता चलता है कि रोड आगे जाकर ढलान की तरफ जाता है यानी ढलान लेता है, इसलिए हमें अपनी स्पीड को कंट्रोल में रखना है। लेवल क्रॉसिंग गार्डेड, रेलवे फाटक होता है जहां पर गार्ड होता है और जब ट्रेन आती है तो गार्ड गेट बंद कर देता है और जब ट्रेन चली जाती है तो गार्ड गेट खोल देता है। लेवल क्रॉसिंग अनगार्डेड, इसका मतलब ये होता है कि रेलवे फाटक है लेकिन वहाँ पर कोई गार्ड नहीं है, इसलिए हमें खुद ही दाएं बाएं देखकर क्रॉस करना पड़ता है। मैन एट वर्क, इस साइन का मतलब ये होता है कि आगे रोड पर काम चल रहा है, रोड बनाया जा रहा है या रोड की रिपेयरिंग हो रही है, इसलिए स्पीड को लिमिट रखें। फॉलिंग रॉक्स, ये साइन हमें यह बताता है कि आगे चलकर ऐसे जगह आते हैं जहाँ से पत्थर गिर सकते हैं या गिरते हैं, इसलिए हमें संभल कर चलना है। क्रॉस रोड्स, इस साइन से हमें यह पता चलता है कि आगे चलकर रोड क्रॉस है यानी कि चार रास्ता है। हम्प रोड, इस साइन से हमें यह पता चलता है कि आगे चलकर रोड पर हम्प है यानी कि ठोकर है, इसलिए हमें अपनी स्पीड को लिमिट करके चलना है। डेंजरस डिप, इस साइन से हमें ये पता चलता है कि रोड आगे चलकर नीचे की तरफ जाती है फिर उसके बाद ऊपर की तरफ जाती है। ये डेंजरस होता है, इसलिए स्पीड को लिमिट रखना ज़रूरी होता है। राउंड अबाउट, यह साइन हमें यह बताता है कि रोड आगे चलकर राउंड घूमती है यानी कि एक सर्कल आता है। साइकिल क्रॉसिंग, ये साइन देखकर हमें समझ जाना चाहिए कि आगे साइकिल से आने जाने वालों के लिए रास्ता है, इसलिए अपनी स्पीड को लिमिट में रखकर चलना है। कैटल, इस साइन से हमें यह पता चलता है कि आगे आने वाले रास्ते पर पशुओं का आना जाना रहता है।
फ्रेंड्स, अभी हम जानेंगे कुछ कंपल्सरी साइन के बारे में। ये लाल घेरे के अंदर ब्लू कलर होता है और इसमें कुछ लिखा होता है। नो स्टॉपिंग, ये साइन हमें ये बताता है कि उस जगह पर आपको रुकना नहीं है। कंपल्सरी लेफ्ट टर्न, ये साइन हमें ये बताता है कि आगे चलकर आपको कंपल्सरी लेफ्ट में मुड़ना ज़रूरी है। कंपल्सरी राइट टर्न, इस साइन से हमें ये पता चलता है कि आगे चलकर राइट में मुड़ना ज़रूरी है। कंपल्सरी अहेड, ये साइन देखकर हमें समझ जाना चाहिए कि हमें सीधा रास्ता अपनाना है, यानी कि सीधे चलते जाना है, दाएं बाएं नहीं मुड़ना है। कंपल्सरी कीप लेफ्ट, ये साइन हमें ये बताता है कि रोड लेफ्ट की तरफ मुड़ती है और कोई रास्ता नहीं है, इसलिए ज़रूरी है लेफ्ट में मुड़ना। कंपल्सरी अहेड और टर्न लेफ्ट, इस साइन से हमें यह पता चलता है कि या तो आप आगे की तरफ जाइए या लेफ्ट की तरफ जाइए। कंपल्सरी अहेड और टर्न राइट, ये साइन हमें ये बताता है कि या तो आप गाड़ी को आगे की तरफ लेकर जाइए या राइट की तरफ मुड़ जाइए। साउंड हॉर्न कंपल्सरी, ये साइन देखकर हमें समझ जाना चाहिए कि वहाँ पर उस जगह पर हॉर्न बजाना ज़रूरी है। फ्रेंड्स, अभी हम देखते हैं कुछ इंफॉर्मेटरी साइन। पेट्रोल पंप, ये साइन हमें यह बताता है कि आगे चलकर पेट्रोल पंप है, अगर आपकी गाड़ी में पेट्रोल कम है तो आप पेट्रोल भरवा सकते हैं। हॉस्पिटल, इस साइन को देखकर हमें यह समझ जाना चाहिए कि आगे चलकर हॉस्पिटल है, अगर किसी तरह की ज़रूरत है हॉस्पिटल में जाने की तो आप जा सकते हैं। फर्स्ट एड पोस्ट, इस साइन से हमें यह पता चलता है कि आगे चलकर एक पोस्ट है जहां पर हमें फर्स्ट एड की सुविधा मिलती है। ईटिंग प्लेस, ये साइन देखकर हमें समझ जाना चाहिए कि आगे चलकर कोई ईटिंग प्लेस है जहां पर हम अपनी भूख मिटा सकते हैं। लाइट रिफ्रेशमेंट, ये साइन हमें यह बताता है कि आगे चलकर हम अपनी लाइट रिफ्रेशमेंट कर सकते हैं, यानी कि नाश्ता पानी कर सकते हैं।
पब्लिक टेलीफोन, ये साइन, इस साइन को देखकर ये समझना चाहिए कि आगे चलकर एक पब्लिक टेलीफोन है, तो हमें फ़ोन करने की ज़रूरत है तो हम कर सकते हैं। रेस्टिंग प्लेस, ये साइन हमें ये बताता है कि आगे चलकर रेस्टिंग प्लेस है, अगर रेस्ट करने की ज़रूरत हो तो हम वो ज़रूरत पूरा कर सकते हैं।